हेलो दोस्तों, Kavya kitchen में आपका स्वागत है। आज हम कोई रेसिपी नहीं आपके साथ शेयर करेंगे। आज हम Kitchen से रिलेटेड एक टिप्स है उसको शेयर करेंगे। जो हम Kitchen का जो गैस का बर्नर होता है, देखिए जो खाना गिर जाता है या चाय अक्सर करके बॉयल होती है गिर जाती है, तो उसकी वजह से काफ़ी काले पड़ जाते हैं और उसके जो छेद हैं वो भी बंद होने लगते हैं, तो गैस सही से नहीं जल पाती है। तो उसके लिए देखिए हम इसको आज साफ़ करेंगे और इस केवल दो चीज़ों से साफ़ करेंगे, बहुत जल्दी साफ़ हो जाता है। तो इसके लिए हम एक चम्मच ये इनो लेंगे, तो भर के हम एक चम्मच पूरा डाल रहे हैं, या आप पैकेट वाला ले रहे हो तो पूरा एक पैकेट आप उसको डाल सकते हैं। तो देखिए इनो हमने इसमें डाल दिया पूरा। और अब हम नींबू लेंगे, तो एक नींबू हम ले रहे हैं, तो एक से दो के करीब नींबू हम डालेंगे। तो नींबू को हम पहले अच्छे से प्रेस कर देंगे। इससे क्या होता है कि नींबू काफ़ी अच्छा जूसी बन जाता है और उसके बाद इसमें जूस काफ़ी अच्छे से निकलता है। तो ये हमने नींबू लिया है और इसमें हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे और जो हमने ये इनो डाला है उसी के ऊपर हम ये नींबू डालेंगे। तो इससे क्या होगा कि काफ़ी अच्छे से जितना भी दाग है ये इसके सब निकाल देगा और बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो इसमें हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे। तो इसमें हम एक नींबू हम डाल रहे हैं, देखिए अगर लगेगा तो हम थोड़ा सा नींबू और लेंगे। तो हम इसमें पूरा दो नींबू ले रहे हैं, तो दो नींबू हम इसमें निचोड़ देंगे और उसको नींबू निचोड़ने के बाद हम इसको 10 मिनट के लिए यूँ ही रख रख देंगे। 10 मिनट बाद हम इसमें आपको दिखाते हैं कि देखिए 10 मिनट में ही इसमें कितना ज़्यादा छोड़ देगा ये। तो देखिए 10 मिनट बाद ही इसका जितना कालापन है देखिए छूट गया, काफ़ी हद तक ये साफ़ होने लगा है। तब इसमें हम क्या करेंगे कि एक चम्मच वाइट विनेगर लेंगे। देखिए काफ़ी अच्छे से छूट गया ये, जितना भी था इसका अंदर जो जम जाता है वो भी छूटने लगा है। तब हम इसमें एक चम्मच के करीब वाइट विनेगर लेंगे और विनेगर डाल करके हम 15 से 20 मिनट के लिए इसको हम फिर ऐसे ही रख देंगे। इसमें हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे, बस विनेगर डाल करके इसको हम यूँ ही रख दे रहे हैं। तो इसको हम 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे। इससे और अच्छे से छूट जाएगा, जितना भी देखिएगा काला है सब इसका छूट जाएगा बहुत जल्दी। इस पर ये बहुत आसानी से साफ़ हो जाते हैं। तो इस टाइप से करके हम इसको 20 मिनट के लिए यूँ ही ढक छोड़ दे रहे हैं। तो देखिए ये हमने करीब 25 से 30 मिनट के लिए इसको ऐसे रख दिया था और देखिए कितना अच्छे से इसका सारा जो, जो इसमें जमा हुआ था काले काले जम जम जाता है जो चाय वगैरह गिरती है, तो देखिए छूट गया। अब हम इसमें क्या करेंगे कि एक हम ये स्कॉच ब्राइट ले लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा जो लिक्विड डिशवाश आता है उसको लेंगे थोड़ा सा। तो देखिए इसमें हमने जो लिक्विड डिशवाश है इसको हमने थोड़ा सा लिया, बहुत ज़्यादा नहीं लेना, हल्का सा पानी डालेंगे इसमें हम और हल्के हाथों से देखिए इसको हम रगड़ देंगे और बहुत साफ़ हो जाता है, बिल्कुल जितने भी दाग धब्बे हैं बिल्कुल छूट जाते हैं और देखिए एकदम नया सा हो जाता है। काफ़ी ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इसको छुटाने में, बहुत आसान सा ये टिप्स है जो इससे आप साफ़ कर सकती हैं। तो इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत आसानी से साफ़ हो जाते हैं और कोई इसमें हानिकारक भी नहीं है, कुछ कि हाथ में कोई प्रॉब्लम आ रही है ऐसा कुछ है। तो इस टाइप से देखिए हम हल्के हाथों से रगड़ रहे हैं और देखिए कितना साफ़ हो गया है। काफ़ी ये जम जाता है जब दाल बनती है या कुछ क्या होता है, दूध या आप चाय है अक्सर करके बॉयल हो जाता है, तो जो ये गैस के बर्नर होते हैं इस पर जो गिरता है तो उससे क्या होता है, इसके जो छेद होते हैं उसमें बंद हो जाते हैं, तो गैस भी सही से नहीं उसमें जल पाती है। तो इस टाइप से हम इसको अक्सर करके साफ़ करते हैं, तो हम हर हफ्ते या पंद्रह दिन पे तो हम ज़रूरी साफ़ कर लेते हैं। देखिए और काफ़ी अच्छे से साफ़ हो गया ये। तो इस बार हमने हमको ये वीडियो भी बनानी थी, इस वजह से हमने इसको थोड़ा टाइम बाद साफ साफ़ किया है। तो पंद्रह से बीस दिन हो गया करीब करीब इसको, या एक महीने आप समझ लीजिए, एक महीने बाद हम इसको क्लीन कर रहे हैं। और देखिए कितने आसानी से क्लीन हो जाता है, बहुत टाइम भी नहीं लगता है ये। और देखिए हम आपको दिखा रहे हैं कि ज़रा से रगड़ने में कितना साफ़ हो गया है। इसको हम अभी थोड़ा सा और रगड़ देंगे, या आपके पास अगर ये ब्रश है या लोहे वाला जो आता है उससे भी आप हल्का से साफ़ कर दिए, उससे भी आसानी साफ़ हो जाते हैं। पर लोहे वाले से होता क्या है कि अगर अंदर छेद में फंस गया तो उसी में टूट जाता है और हाथ में भी लगने का डर होता है नेल्स वगैरह में, इसलिए स्कॉच ब्राइट से आप साफ़ करिए, इससे बहुत आसानी से साफ़ हो जाता है। और इस टाइप से देखिए हम दिखा रहे हैं आपको कि कितना साफ़ हो गया है और बहुत अच्छा से साफ़ हुआ है, बहुत टाइम भी नहीं लगा है देखिए इसको साफ़ करने में। तो इस टाइप से हम पहले साफ़ कर ले रहे हैं, उसके बाद हम आपसे मिलते हैं। तो देखिए ये अच्छे से साफ़ हो गया है और देखिए अंदर जो इसके पीछे कितना काला जमा हुआ था वो भी साफ़ हो गया है। तो इसको हमने किचन टॉवल से साफ़ कर दिया, सुखा दिया इसका पानी। इसके बाद हम आपको इसको जला के दिखा रहे हैं कि देखिए कितने अच्छे से अब ये जल रही है। तो अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आप अपने अनुभव भी हमसे ज़रूर शेयर करें। Thank you.